फिनाले के लिए कुल तीन हफ़्ते बाकी हैं। 16 जनवरी को जो है फिनाले की डेट पक्की हो चुकी है और आज एक और वीकेंड का वार होने वाला है जिसमें किसी पर वार होना चाहिए था, लेकिन उस वार को रोक दिया गया है। आखिर क्या कह रही हूँ और क्या है पूरी खबर जानते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello this is Lisa Gangwani मेरे चैनल को प्लीज़ कर लीजिए सब्सक्राइब और आप मुझे जाकर इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं so do follow me. So what the news is कि तीन हफ़्ते रह गए हैं और घर में अभी भी नौ लोग बाकी हैं। पिछले हफ़्ते जो है सॉरी आठ लोग बाकी हैं। पिछले हफ़्ते रितेश और राजीव का जो है डबल Eviction हो गया था। इस हफ़्ते भी एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि Eviction होना ज़रूरी है क्योंकि लोग जो है ज़्यादा बाकी है और हफ़्ते कम रह गए हैं। ऐसे में देवोलीना को सबसे कम वोट्स आने का अंदेशा लगाया जा रहा था क्योंकि इस हफ़्ते काफ़ी धुरंधर नाम जो है नॉमिनेटेड है। शमिता नॉमिनेटेड है, umarriaz नॉमिनेटेड है, pratiksehajpal नॉमिनेटेड है, साथ ही नॉमिनेटेड है devoleenabhattacharjee भी। तो ऐसे में यही अनुमान लगाया जा रहा था कि देवोलीना का पत्ता इस बार घर से कटने वाला है, बट देवोलीना का पत्ता इस बार घर से नहीं कट रहा है। इस वीकेंड के बाद पर कोई भी Eviction नहीं हो रहा है। बेसिकली देवोलीना जो है अभी कई सारे इक्वेशंस में फंस कर जो है अड़ंगे डाल रही हैं और अभी भी मसाले की जरूरत ऑब्वियसली है, धीरे धीरे ही सही, एक एक पॉइंट करके ही सही टीआरपी इंप्रूव हो रही है। So considering maybe that Devoleena को रिस्टोर किया जा रहा है या फिर mid week Eviction में भी हो सकता है कि देवोलीना को घर से बेघर कर दिया जाए। अभी फिलहाल इस वीकेंड के वार पर कोई भी Eviction नहीं होने वाला है, जिसको लेकर आप सभी लोगों का क्या रिएक्शन है, क्योंकि rajivadatia को इस तरीके से निकाल देना और देवोलीना को रिस्टोर करना, I am not feeling happy about it personally, लेकिन आप सभी लोगों का रिएक्शन जरूर जानना चाहूँगी। लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं चैनल के साथ जुड़े रहिए और भी खबरें हैं लगातार ऐसे आप तक पहुंचाते रहेंगे।